प्रेंद्स वेलकम बेक टू माई चैनल तो आज है ठजडे और सुभो सुभो मेरा पुजा पाथ हो गया है तो आजकल तो उतना सुभो नहीं हो पाता है क्योंकि स्कूल जाती है बेटी तो पहले उसका रेड़ी करना पड़ता है उसके बाद जाकर कही घर के कामों में लगना पड़ता है तो कितने दिन सोते मौसम अच्छा नहीं है और दुर्गा पूजा भी करीब है तो घर पूरा अच्छे से साफ सफाई यह सब शुरू करना है तो धूप देगी की नहीं पता नहीं पर मैं सोत्री हूँ कि 15 के बाद से सुरू कर दूंगी साफ सफाई करना और अ नास्ते में रोटी और आलू भजा है तो रोटी बनाई नहीं है अभी बना लूँगी तो चलिए मैं ब्रेकफस्ट कर लेती हूं चाई आलू भजा और रोटी तो चलिए मैं नास्ता कर लेती हूं तो फ्रेंस अभी में लंच बना रही हूं और आज लंच में है जिंगे के साथ फिश की करी बनाऊंगी और ये हैं मिक्स वेज जो कल फिश ली थी ना वही में से थोड़े फिश बचे थे तो उसे ये देखिए जिंगे के साथ बना लूँगी पतला सा जोल तो आज है नेंक्स दे फ्राइडे तो फ्राइडी के आज बहुत सुबो ही उठ गई तो क्य काम रहता है घर का वो सारा कंप्लीट किचन भी अच्छी तरीके से क्लीन कर लिया है तो सारा काम करने के बाद दिशू के पापा भी चले गया थे जूँकि छे बजे उनका गारी है तो चले गया थे वो तो अभी चाई पिऊंगी तो पापा को चाई देखकर आई हूं तो अभी में भी चाई पिलूँगी और आज मौसम ना थोड़ा क्या बोलो हलका हलका बारिश है और थोड़ा थोड़ा ठंड लगने लग गई है अब तो रात के समय में तो फेन चलाने के जरुवत नहीं पड़ती है और अभी में फेश्वस करके आ करना दो तीन दिन हो गया अलवेरा नहीं लगाई थी आज फिर से थोड़ा अलवेरा लगाया है तो ऐसा ही होता है मेरा कंटिन्यू करती हूं करती हूं बीच में छूट जाता है किसी नहीं किसी वज़से तो कभी टाम नहीं मिलता तो कभी कुछ तो फ्रेंस नहाना पुजा पार्ट सब हो गया है औ और नहाने के बाद पूजा पाट करने के बाद मैं आ गोई हूं किचन में नास्ता बनाने के लिए तो दीसु को ब्रस करकर दे दी है तो उसे फ्रेश कराने के बाद बिस्कित दी है पानी और बिस्कित सुब खाती है ना ब्रस करने बाद तो वो दी है तो वो खा रही है और अब तक मैं फटाफट से नास्ता बना लेती हूँ तो अज पराठा बनाऊंगी पराठा और चाई तो दीसू को मासाले वाली पराठा दूंगी तो वो ऐसे ही खाल लेती है चाई साई ये सब नहीं जरूत पड़ता है और इतनी सुबह तो दूद भी आती नहीं है जो दूद और रोड़ी दूँ तो इसलिए तो अभी पराठा ही बना लूँगी और आज सिंगल हूँ तो मुझे फटा-फट सब कुछ काम एकेले करना पड़ रहा है मैनेज क्योंकि अगर दीशों के पापा होते है न तो छोटी-छोटी जो हेल्प कर देते है न वो भी कोपी, पेंसिल वगेरा चेक कर देना तो बहुत ही हेल्पफुल रहता है और वो कभी-कभी पूचा भी दे देते हैं तो मतलब बहुत ज़्यादा हेल्प हो जाती है मेरी तो अभी मैं फटा-फट से नास्ता बना लेती हूँ फ्रेंड चलिए तो फ्रेंड अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक और शेर करिए और अगर आप मेरे चैनल पर नहीं आए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपना धेर सारा सपोर्ट और धेर सारा प्यार दीजे तो फ्रेंड चलिए मै फटा-फट से नास्ता बना लेती हूँ तो गाइस दिशु रेडी हो गई है तो नास्ता बस्ता करने के बाद दिशु को रेडी कर दिया था तो अभी भी स्कूल जाने में इसे 5-10 मिनिट बाकी थे तो वो बाहर खेल रही थी तो हिबिस्कुस का फ्लावर से थोड़ा सा पाउडर टैप का रहता है तो देखे मेरी बेटी अभी सरारत कर रही है तो पहले इतनी सरारती नहीं थी तो जब से स्कूल गई है तो उसकी सरारते बहुत बढ़ गई है तो मैं यही सोस्ती हूँ कि इनके मैडम इतने सारे बच्चों को कैसे समालती होगी स्कूल में और आज मेरे फ्लावर के पैड में फ्लावर्स हैं तो बहुत ही अच्छा लग रहा है और आज लंच में बनेगा यह मेरा आज का लंच है तो देखे काटकर सब धोकर रखी है और यहां कडाई बिठा दी है और यहां पर डाल बिठा ही है तो अज मूंकी डाल बनेगी तो चलिए आज का लंच में बना लेती हूँ तो देखे लंच मेरा रेडी है तो यह करेला और आलू भाजा और यहाँ पर है मासालेदार क्या बोलते हैं वो और इसके साथ था मोंकी डाल ये देखिए और उसके साथ मिक्स वेज़ था ये जो जो भी सबजी थी सब कुछ मिक्स करकर बनाई है तो आज का हमारा लंच यही है फ्रेंज खाना भाना बन गया है मेरा तो थोड़ी देर बाद दिशुको लेनी के लिए जाओंगी तो आभी थोड़ी देर रेस्ट कर लूँगी बैट जाओंगी वो जल्दी उठी थी तो काम सारा जल्दी कमप्लीट हो गया तो व्लोग कल से स्टार्ट की थी तो कंटिन्यू कर रही तो अभी इंड कर रही हूँ व्लॉग का तो आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पढ़ना ही है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए मुझे सपोर्ट करिए और वीडियो को लाइक शेर करिए और चलिए मिलते हूं मेरे नेक्स व्लॉग में फ्रेंस तब त